गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं पुष्पेन विश्व कर्मा आप लोग का मैट्स का टीचर स्टुडेंट्स आज हम स्टार्ट करते हैं क्लास थर्ड की मैट्स का चेप्टर नमबर सेवन ठीक है जो कि क्या है आपका चेप्टर नमबर 7 है आपका common fraction ठीक है common fraction ठीक है तो इसके पिछले वीडियो में हमने ये chapter स्टार्ट किया था और मैंने आप लोग को common fractions के बारे में कई सारी चीजे पताई थी ठीक है न fractions क्या होते हैं ठीक है और fractions में nominator और denominator denominator कैसे हम find करते हैं वो सारी चीजें हमने देखी थी ठीक है तो आईए आज हम स्टार्ट करते हैं हमारा terms the terms numerator and denominator तो इसमें क्या लिखा हुआ है in each fraction the numeral below the line tell us into how many equal parts each whole is divided जो below के line के नीचे रहता है ठीक है जैसे यहां पे 3 upon 5 दिया हुआ है तो यह जो number रहता है यह हम बताता है कि एक whole parts कितने parts में divide हुआ है ठीक है ना एक whole मतलब एक पूरा कितने parts में यह divide हुआ है ठीक है ना जो line के नीचे कर रहता है ठीक है ना we called it the denominator of the fraction और यह जो है denominator कहलाता है fraction का ठीक है for example 5 is the denominator in the fraction 3 upon 5 तो यहां पे 3 upon 5 में denominator कितना है 5 है ठीक है तो denominator क्या चीज़ होती है in each fraction the numeral below the line tell us into how many equal parts each whole is divided ठीक है जो each whole कितने parts में divide होगा वो line के नीचे जो number लिखा रहता है उससे हमें पता चलता है ठीक है we call it the denominator of the fraction जो हम denominator of the fraction कहते है ठीक है जैसे कि 3 upon 5 में जो 5 है वो denominator है ठीक है क्योंकि ये line के नीचे लिखा हुआ ठीक है इसके बाद में in each fraction the numeral above the line जो line के उपर रहता है tell us how many of the equal parts have been taken और जितने equal parts में divide किया गया है उसमें से कितने parts taken किये गया है वो हमें बताता है ठीक है ना we call it the numerator of the fraction और इसको हम numerator कहते है fraction का ठीक है तो जैसे कि 4 is the numerator in the fraction 4 upon 7 4 upon 7 है तो इसमें जो 4 है वो जो है numerator कहलाएगा ठीक है तो इस तरह से fraction में क्या आपका numerator उपर होता है और denominator नीचे होता है जो denominator रहता है ये क्या बताता है कि कितने parts किये गए है means 1, 2, 3, 4 5 part किये गए है ठीक है एक number के तो 5 आपका line के नीचे आएगा इस 5 में से हमने कितने parts लिए है 3 part लिए है ठीक है तो 3 उपर आएगा तो कितने parts लिए है वो उपर आता है और total कितने parts किये गए है वो नीचे आता है ठीक है ना तो उपर जो रहता उसको numerator बोलते है और जो नीचे रहता उसको denominator बोलते है ठीक है ना तो अब students आप लोगो fraction में जो है numerator और denominator दोनों ही अच्छे से पता चल गया होगा ठीक है ना इसके बाद we read the fraction 4 by 7 as 4 7 और 4 by 7 ठीक है इसको यह तो 4 7 बोलते है आप 4 by 7 बोलते है ठीक है इसके बाद आईए यहां next page पर चलते है तो यहां पर exercise दी हुई है 7.5 ठीक है इसमें आपको हर एक fraction में denominator और numerator बताने ठीक है ना यहां पर numerator क्या है और denominator क्या है 7 upon 8 में numerator क्या है दिनोमिनेटर क्या है ठीक है तो यह आप आसानिस कर लेंगे ठीक है इसकात क्या लिखना है write the fraction from the given denominator and numerator तो यहाँ पर numerator और denominator दोनों दिया गया है तो आपको इससे fraction बनानी है ठीक है इसके बाद में यहाँ पर हम देखते हैं क्या equal और equivalent fraction क्या होते है ठीक है ना तो equal और equivalent fraction क्या होते है आए देखते है क्या लिखा हुआ है if we fold a paper into two equal parts and shade one part then this shade part is one by two of the whole जैसे कि यह एक paper था ठीक है इसको हमने 20 से fold कर दिया ठीक है और इसके half part को folded part को में से एक folded part को जो है sheet कर दिया तो इसको हम क्या कहेंगे one upon two of the whole ठीक है तो यह कहलाएगा किता one upon two part of the whole ठीक है फिर उसके बाद क्या again we fold this paper now the paper is divided into four equal parts ठीक है इसके बाद हम इस paper को फिर से एक बार fold कर देंगे तो यह क्या four equal part में divide हो जाएगा ठीक है and out of them two parts are shaded और उसमें जो है दो parts shaded है तो this shaded part is two upon four of the whole और यह shaded part यहाँ पे देखिए आपका यह जो shaded part है इसमें इसको हम क्या लिखेंगे one upon two ठीक है क्यों क्योंकि दो part है और इसमें से one part हमने take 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 किया है ठीक है इस पेपर को जब four part में divide कर देंगे fold कर देंगे तो इसका क्या है two upon four इसको बोलेंगे ठीक है बट यहाँ पे देखिए जो shaded part है यह दोनों ही condition में क्या है equal है इसमें भी उतना ही है इसमें भी उतना ही है इसलिए हम कहरेंगे कि one upon two और two upon four यह दोनों क्या है equal है fraction ठीक है ना दोनों बराबर हैं ठीक है तो कहने का मतलब यह हुआ कि जो one upon two है और two upon four है यह दोनों fraction जो है एक ही fraction ठीक है और इस तरह की जो fractions होती है एन्यों को हम क्या बोलते है या तो equal fraction बोलते है या फिर equivalent fraction बोलेंगे ठीक है यहाँ पर देखिए one upon two है और two upon four है तो जो two upon four है इसको हम अगर cancel out करेंगे तो यह one upon two ही बनेगा ठीक है means यह जो fraction बनी हुई है two upon four यह one upon two में अगर हम two का multiply उपर कर दे और two का multiply नीचे कर दे तो यह fraction हमारे पास में आ जाएगे two upon four ठीक है इसलिए जो two upon four है यह इस fraction के बराबर होगी ठीक है और इसको हम equivalent fraction भी कहेंगे ठीक है आये next page पे चलते हैं तो वहाँ पे हमने क्या दो फोल्ड किया था ठीक है तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है आपका इस paper को कितने फोल्ड किये है इसके three four फोल्ड इसका किया गया ठीक है ना फोल्ड करने पे इसके कितने parts होगा है आपके आईए count करते हैं तो यहाँ पे one two three four five parts है और fold कितने है one two three four fold ठीक है इसके four fold किये और इसके parts कितने होगा five और इसमें कितने part को shift किया है एक part दो part तीन part और four part को shift किया है ठीक है तो इस तरह से यह जो fraction है यह कितनी बनी four upon five ठीक है क्यों क्योंकि total कितने part है one two three four five part है जिसमें से four part को shift किया या four part को taken किया गया है ठीक है तो four upon five है ठीक है इसके बाद में इसी paper को हम जो है इस तरह से दो fold और कर देते हैं ठीक है यहां से अभी यह one two three four fold पहले से था और दो fold इसको बाद में फिर से कर दिया तो अब जो है total इसके कितने part हो गए one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen ठीक है तो total fifteen part हो गए बट जो shaded part है वो तो इतना ही है और shaded part इसमें count कर लेते कितने one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve तो 12 part हो गए तो इसको हम twelve upon कितना fifteen लिख सकते हैं तो जो four upon five है ये बराबर है किसके twelve upon fifteen के इसलिए ये दोनों जो है हमारी क्या कहलाएंगी equivalent fraction कहलाएंगी ठीक है इसको हम किस तरह से निकाल सकते हैं four upon five जो था इस पर हम अगर three का multiply उपर कर दें और three का multiply नीचे कर दें तो हमारे पास में कितना जाएगा twelve upon fifteen ठीक है तो इस तरह से जो fractions हमें मिलती है इसको भी हम क्या बोलते हैं equivalent fractions बोलते हैं ठीक है तो equivalent fraction find करने के लिए क्या करना पड़ेगा to find equivalent fractions first के लिखा हुआ है to find equivalent fractions we multiply the numerator and denominator of a fraction by the same number और other than zero means zero के अलावा हम किसी number से इसमें multiply करते हैं किसमें numerator में और denominator जैसे की to find equivalent fraction of five ठीक है five का equivalent fraction हमें find करना है तो क्या करेंगे five upon eleven का equivalent fraction find करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे five upon eleven में पहले टू से multiply किया किदर उपर और नीचे means numerator और denominator में तो कितना मिल गया हमें 10 upon 22 ठीक है इस दरह से जब 3 से multiply करेंगे तो मिलेगा कितना 15 upon 33 4 से करेंगे तो कितना मिलेगा 20 upon 44 5 से करेंगे 25 upon 55 तो इस तरह से ये जितने भी fraction हमें मिलेंगी सबी जो है five upon eleven की क्या हो जाएंगी equivalent fraction कहलाएंगी ठीक है तो एक तरीका तो ये हुआ equivalent fraction find करने का ठीक है इसके अलावा दूसरा तरीका क्या होगा आपका to find equivalent fraction we divide numerator and denominator of a fraction by the same number other than zero ठीक है means zero के अलावा या तो हम multiply करके या तो हम divide करके भी equivalent fraction निकाल सकते देशे की 65 divided upon 95 का equivalent fraction क्या होगा इन दोनों में हम five से divide कर दिया तो हमें कितना मिल गया 13 upon 19 तो जो 65 upon 95 है और 13 upon 19 ये दोनों भी क्या हमारे equivalent fraction कहलाएंगे ठीक है तो इस तरह से जो है equivalent fraction आप find कर सकते हैं ठीक है multiply करके भी और divide करके भी ठीक है इसके आद आईए exercise 7.6 पर चलते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या करना है exercise 7.6 में सबसे पहले क्या दिया हुआ है are these equivalent fractions ठीक है tick right for yes and cross for no ठीक है तो यहाँ पर आपको जो है दो fractions दी हुई है ठीक है आपको बताना है कि क्या यह equivalent fraction है अगर है तो आपको right click करना है अगर नहीं है तो cross mark करना है जैसे one upon five और five upon five ठीक है तो क्या यह equivalent fraction है ठीक है तो इसको कैसे check करेंगे तो one upon five दिया हुआ है ठीक है तो इसमें अगर हम one से बना है कितना five तो किसका multiply करना पड़ेगा five का तो five का उपर करेंगे तो five का नीचे भी करना पड़ेगा ठीक है तो one into five is equal to कितना हुआ five और five into five is equal to हो जाएगा 25 ठीक है तो one upon five की जो equivalent fraction है यह five upon 25 होगी ठीक है बट यहाँ पर कितना दिया हुआ है आपका five upon five इसलिए यह इसकी equivalent fraction नहीं होगी तो यहाँ पर आप cross mark लगाएगे ठीक है इसके बाद next question में क्या दिया हुआ है कि जो three upon five है इसकी equivalent fraction क्या है 10 upon 15 है या फिर नहीं तो three upon five दिया हुआ ठीक है तो यहाँ पर क्या है 10 upon 15 है ठीक है तो क्या आप three से ten बना सकते हैं क्या यह नहीं possible है five से 15 तो बन जाएगा three का multiply करेंगे तो बन जाएगा बट three से ten नहीं बनेगा तो इसलिए जो है यह fraction equivalent नहीं है ठीक है इसके बाद यहाँ पर third number में क्या दिया हुआ है two upon five into और eight upon twenty तो two upon five में जब हम two से eight कैसे बना four से तो four का उपर करेंगे तो four का नीचे भी multiply करना पड़ेगा तो two into four is equal to eight और five into four is equal to twenty eight upon twenty तो two upon five से eight upon twenty हमें मिल जाएगा इसलिए यह दोनों fraction जो है यह equivalent है यहाँ पर आप right mark करेंगे ठीक है तो इस तरह से strands यहाँ पर आपको equivalent fraction find करना है ठीक है जैसे यहाँ पर दिया eight upon forty but यहाँ पर twenty लिखा हुआ है इसलिए यह जो है equivalent fraction नहीं है ठीक है इस तरह से strands आपको सभी fractions को जो है check करना है जो equivalent fraction है उनके आगे आपको जो है write करना है और जो नहीं है उनके आगे आपको cross mark करना है ठीक है इसके बाद यहाँ पर क्या लिखा हुआ है write the first five equivalent fraction off ठीक है ना आपको five equivalent fractions निकालने है ठीक है ना जैसे यहाँ पर दिया हुआ है three upon four ठीक है तो आपको step wise three upon four में सबसे पहले क्या करना है two से multiply करना है numerator और denominator दोनों में आपके पास कितना जाएगा six upon three into two is equal to six four into two is equal to eight ठीक है तो two से multiply किया तो six upon eight आया ठीक है तो first equivalent fraction कितने जाएगे six upon eight ठीक है इसके बाद में three upon four में three से multiply किया तो कितना जाएगा nine upon twelve ठीक है इसके बाद में three upon four में four से multiply कर दीजिए तो कितना जाएगा 3 into 4 is called to 12 4 into 4 is called to 16 ठीक है तो इस तरह से आपको moeten Multiply करते करते आपको fractions मिल जाएँगे Equalant fractions मिल जाएँगे ठीक है तो सबसे पहले आपको 2 upon 2 से करना Multiply ठीक है फिर उसका 3 upon 3 से Multiply करना है फिर 4 upon 4 से करना है ठीक है फिर 5 उपन 5 से करना है तो आपको equivalent fractions मिल जाएंगे ठीक है ठीक है students तो इस तरह से आपको जो है यहाँ पे equivalent fraction निकालनी है ठीक है सभी की फिर उसके बाद में यहाँ पे क्या दिया हो है fill in the blanks यहाँ पे आपको fill in the blanks करना है ठीक है तो 4 upon 4 इसके बाद यहाँ पे क्या जाएगा आपका 8 upon 8 ठीक है इसकी equivalent fraction 8 upon 8 हो जाएगी 8 upon 8 की equivalent fraction 1 upon 1 हो जाएगी ठीक है इस तरह से 1 upon 3 की equivalent fraction 2 upon 6 हो जाएगी ठीक है इस तरह से सभी का equivalent fraction आपको बगल में लिखना है ठीक है इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है write the 3 equivalent fraction by dividing आपको यहाँ पे divide करके 3 equivalent fraction निकालनी है तो 16 upon 14 में सबसे पहले आप किस से 2 से divide करेंगे ठीक है 2 से उपर भी कर दीजे और 2 से नीचे भी कर दीजे तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे 8 upon 20 ठीक है इसके बाद में 8 upon 20 आपकी equivalent fraction आ गई ठीक है इसके बाद में 16 upon 40 में आप किस से कर दीजे आप 4 से कर दीजे ठीक है यहाँ पे कितना जाएगा 4 upon कितना जाएगा 10 ठीक है इस तरह से आप equivalent fraction निकाल सकते है ठीक है इसके 16 upon 40 में आप किस से कर दीजे आप 8 से कर दीजे ठीक है तो यहाँ पे 2 upon 5 आ जाएगा ठीक है तो 3 equivalent fraction आपके पास में आ जाएगी ठीक है तो आपको divide करके equivalent fraction निकालना है ठीक है यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है kinds of fractions ठीक है तो fractions के kinds कौन-कौन से प्रकार होते है इनके बारे में जानेंगे तो fractions that have the same denominators are called like fractions ठीक है तो ऐसी fractions जिनके denominators same रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं like fractions बोलते हैं ठीक है जैसे यहाँ पे 2 upon 7 और 3 upon 7 ठीक है इसमें denominator दोनों का सेम है तो यह और यहाँ पे 4 upon 7 तो यहाँ पे तीनों का denominator सेम है इसलिए यह तीनों जो है यह like fractions कहलाएंगे ठीक है इसके बाद में fractions that have different denominators are called unlike fractions ठीक है तो अगर fractions में जो है अलग-अलग denominators रहते हैं तो वह unlike fractions कहलाएंगे जैसे कि यहाँ पे देखिए 1 upon 2 दिया हुआ है 1 upon 3 दिया हुआ है 1 upon 4 दिया हुआ 1 upon 5 दिया हुआ है तो यहाँ पे इसका denominator 2 है यहाँ पे 3 है यहाँ पे 4 है यहाँ पे 5 है तो जब denominators अलग-अलग होते हैं तो वो fractions क्या है? unlike fractions कहलाते हैं ठीक है न? तो like fraction और unlike fractions दोनों अलग-अलग होते हैं like fractions में denominator सेम होता है सभी fractions का और unlike fraction में denominator जो है वो अलग-अलग होता है तो यह अप लोग ध्यान में रखेगा इसके बाद क्या है? comparison of fractions ठीक है तो comparison of fractions कैसे करेंगा आई देखते हैं कहा लिखा when denominator is same fraction with greater numerator is greater जब denominator जो है fractions का same रहता है तो जो greater numerator वाला fraction रहता है वो बड़ा रहता है ठीक है और fraction with smaller numerator is smaller तो अपनों ध्यान में रखिएगा ठीक है जैसे की यहाँ पे 6 upon 7 है ठीक है फिर 5 upon 7 है और 4 upon 7 है तो यहाँ पे हम देखेंगे की denominator तीनों का same है ठीक है तो इस condition में जब denominator same रहता है तो जो जिस fraction का numerator बड़ा रहता है वो fraction बड़ी के लाती तो यहाँ पे सबसे बड़ा numerator किसका है इसका तो यह सबसे बड़ी fraction है तो इसका आद में यह है इसका फिर सबसे छोटी fraction 4 upon 7 हो जाएगे ठीक है न तो यह आपका descending order हो जाएगा इस तरह से 4 upon 7 5 upon 7 और 6 upon 7 यह जो है आपका ascending order हो जाएगे यह सबसे चोटा और यह सबसे बड़ा ठीक है इस तरह से 7 upon 8 6 upon 8 5 upon 8 4 upon 8 इस तरह से fraction जो रहेंगे यह छोटी होती जाएगे ठीक है न तो आपको हमेशे ध्यान में रखना है कि fractions को compare करने के लिए उनका जो denominator है वो हमेशा same होना चाहिए जब denominator same होगा इसके बादी आप जो है fractions को easily compare कर पाएंगे ठीक है आए नेक्स पेज पर चलते है यहाँ पर कह दिया हुआ है आपका comparison of unlike fraction ठीक है तो unlike fraction कैसे compare के जाता है इसके लिए आए देखते हैं तो यहाँ पर हम हर एक strips को देखते हैं ठीक है तो यह जो complete strip है ठीक है इसको क्या whole बोला गया है whole means क्या one ठीक है इसके बाद में यहाँ 20 से इसको 2 part में divide कर दिया और एक part strip कर दिया तो यह क्या कहला है half कहला है half को किसे डोनर करते हैं one upon two से ठीक है इसके बाद में यहाँ पर क्या third लिखा हुआ है तो इसको 3 part में कर दिया और यह one upon three हो गया ठीक है इसे तरह से यह fourth है one upon four यह fifth है one upon five यह sixth है one upon six फिर seven one upon seven फिर eight one upon eight फिर ninth one upon nine ठीक है और tenth one upon ten ठीक है इस तरह से हमने क्या देखा कि जो fraction है ठीक है उसके numerator और denominator अलग-अलग होती जाते है तो उनके size में अंतर आता जाता है ठीक है ना यह देखे चोटा होता गया है ठीक है one upon two सबसे बड़ा था फिर उसे छोटा one upon three फिर उसे छोटा one upon four फिर उसे छोटा one upon five फिर one upon six one upon seven one upon eight one upon nine one upon ten सबसे छोटा ठीक है तो इस तरह से जो है unlike fractions को जो है compare किया जा सकता है ठीक है तो इसमें के लिखा हुआ है when numerator is same sorry यहाँ पर when numerator is same fraction with smaller denominator is greater ठीक है तो numerator जब same रहता है तो जो smaller denominator रहता है वो उस वाला fraction जो है बड़ा रहता है ठीक है ना greater के लाता है और fraction with greater denominator is smaller ठीक है तो जिसकी one फिर one upon two one upon three one upon four one upon five one upon six तो यह जो है इन सम में देखे numerator सेम है ठीक है तो numerator जब सेम रहता है तो जो जिसका numerator छोटा है वो बड़ा होगा और जिसका numerator बड़ा है वो छोटा होगा ठीक है ठीक है तो यह चीज़ आप लोग ध्यान में रखे ठीक है थीक है थीक है ना इस आर ten similar strips divided into different equal parts यह जो अपने हमने उपर देखी थी ना strip ठीक है यह strip को जो है ten equal parts में divide किया गया ठीक है ना we see that the size of each equal part decreases ठीक है ना हर एक part जो है यह देखी आप decrease कर रहा है ठीक है ना छोटा होता जा रहा है ठीक है ना with the increasing number of parts जैसे जैसे हम number of parts को increase कर रहा है तो उसका size क्या है छोटा होता जा रहा है तो इसलिए जो decreasing order होगा वो इस तरह से होगा यह पोहगा है है यह फिर उपन two छोटा one upon three one upon four four one upon five one upon six one upon seven one upon eight one upon nine और one upon ten इस तरह से decreasing order होगा और increasing order में one upon ten four one upon nine one upon eight one upon seven one upon six one upon five फिर 4, 3, 2 और 1 ठीक है जिस तरह से increasing order होगा ठीक है इससे तरह से आपका 2 upon 3 सबसे बड़ा होगा उससे छोटा 2 upon 4, 2 upon 5, 2 upon 6, 2 upon 7 ठीक है तो इस तरह से जो है students fractions का compare किया जाता है ठीक है इसके वाद आईए हम exercise पर चलते हैं ठीक है तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है encircle the greatest fraction is each group यहाँ पर सबी group में आपको जो सबसे बड़ी fraction है greatest fraction है उसमें जो है circle बनाना है ठीक है इसके बाद यहाँ पर क्या दिया हुआ है encircle the smallest fraction is in each group इसमें से सबसे छोटी fraction आपको पहचाननी हे ठीक है और फिर इसके बाद में यहाँ पर आपको compare करके greatest या फिर greater than या फिर less than का sign बनाना यहाँ या तो greater than या तो less than का sign बनाना ठीक है बताना है दोनों में से कौन सी fraction आपकी बड़ी है ठीक है इसके बाद में write the following fraction in decreasing order यहाँ पर decreasing order में आपको लिखना है पर यहाँ पर ascending order means increasing order में लिखना है ठीक है इसके बाद यहाँ पर क्या लिखा हुआ है next page पर क्या लिखा हुआ कोमल read 9 by 13 part of a book in one hour and सविता read 7 by 13 part of the same book in one hour who read more तो कोमल 9 upon 13 part read कर दिती है और सविता जो है 7 upon 13 part read करती है book का तो ज़्यादा किसने read किया तो सिदह सिदह 9 upon 13 जो है वो बड़ा रहेगा ठीक है स्वाती 8 1 upon 3 part of an apple रीमा 8 1 upon 4 part of an apple तो किसने ज़्यादा खाया तो 1 upon 3 इसमें बड़ा रहेगा ठीक है स्वाती ने ज़्यादा खाया ठीक है न इसके बाद addition and subtraction of like fractions ठीक है like fractions को add और subtract कैसे करते हैं तो add जैसे यहाँ पे दिया हुआ है 1 upon 2 plus 2 upon 9 plus 2 upon 9 तो इसमें जो है simply हम add कर सकते हैं 9 यहाँ पे नीचे लिखा 1 plus 2 plus 2 is equal to कितना हो जाएगा 5 upon 9 answer हो ठीक है तो sum of the numerators कर देते हैं और denominators को नीचे लिख देते हैं ठीक है न जब भी like fractions को add किया जाता है ठीक है न तो जैसे यहाँ पे 4 upon 11 है और 5 upon 11 है तो 4 upon 11 plus 5 upon 11 तो दोनों को add करने के लिए denominators same है तो same लिख दिया और फिर इसके बाद में यहाँ पे 4 plus 5 कर दिया तो हो जाए किता 9 upon 11 ठीक है तो इस तरह से जो है add किया जाता है ठीक है फिर इसके बाद में यहाँ पे आपका exercise है तो यहाँ पे सभी में आपको क्या करना है add करना है fractions को तो इसको आप लोग add कर लिए करिएगा ठीक है इसके बाद में यहाँ पर subtraction है like fraction का तो जिस तरह से आप add करते हैं उसी तरह से आप subtract भी करेंगे जैसे यहाँ पर 7 upon 13 है और 12 upon 13 है तो आपको subtract करना है तो 13 लिखके यहाँ पर 12 minus 7 हो जाएगा तो कितना जाएगा 5 upon 13 यह आपका answer हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से आपको जो है आसानी से subtract कर सकते हैं fractions को ठीक है इसके बाद में क्या दिलाओ यहाँ पर word problems on fraction तो यहाँ पर लिखा हुआ है and ant moves 7 upon 16 meters in the first minute and 5 upon 16 meter in the second minute how much distance it move in all तो दोनों को हम क्या करेंगे 7 upon 16 और 5 upon 16 को add कर देंगे तो 7 plus 5 is equal to 12 upon 16 हमारा answer आ जाएगा ठीक है इसके आद में sham read 5 upon 16, 7 upon 16 and 3 upon 16 part of book in 3 hours what portion of the book did he read in these hours ठीक है तो तीनों को add कर देंगे 5 upon 16 plus 7 upon 16 plus 3 upon 16 तो 5 plus 7 is equal to 12 plus 12 plus 3 is equal to 15 upon 16 total book उसने इतनी read कर ली ठीक है तो इस तरह से इसको करना है students आप लोग को ठीक है